Hello friends, मैं हूं पूर्णिमा और आप देख रहे हैं PDrecipes। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए गांठ गोभी की बिल्कुल नई रेसिपी। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ये सूप। ये बहुत ही पौष्टिक और बहुत ही न्यूट्रिशियस सूप है और ये बना है गांठ गोभी के पत्तों से। तो आइए आपको हम इसकी रेसिपी बताते हैं। ये गांठ गोभी है, इसके जो पत्ते हैं ना, ये पत्ते हम हटा देंगे। हमने यहाँ दो गांठ गोभी ली है और इतने पत्ते ये रेसिपी बनाने के लिए काफ़ी है। तो ये देखिए, इस तरीके से इसके हम सारे पत्ते जो है वो हटा लेंगे। ये गांठ गोभी अलग रख देंगे, इसकी आप रेसिपी बना सकते हैं जो भी आपको पसंद है। और ये जो पत्ते हैं ना, इसका हम इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले इन पत्तों के जो डंठल है, इन डंठलों को हमें हटा देना है इस तरह से देखिए। और जो पत्ते पत्ते हैं ना, इन पत्तों का हम यूज़ करेंगे। अब इन पत्तों को हम अच्छे से धो लेंगे। ये देखिए, पत्तों को हमने अच्छे से धो लिया है। अब हम इसे काटेंगे। इसे हमें मोटा-मोटा ही काटना है, बहुत बारीक काटने की आवश्यकता नहीं है। इस तरह से हम पत्तों को अच्छे से काट लेंगे। तो ये देखिए, हमने ये पत्ते सारे काट लिए हैं। अब एक पैन गरम करेंगे, इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच घी। घी को पिघलने देंगे। जब घी अच्छे से पिघल जाए तो इसमें हमें जो गांठ गोभी के पत्ते हैं, इनको हमें फ्राई करना है। तो देखिए, ये जो गांठ गोभी के पत्ते हैं ना, इसको अब हम इस पैन में डाल देंगे और इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। ये पत्ते अच्छे ड्राई होते हैं, इसका पानी नहीं छूटता। इसे मीडियम फ्लेम पर हमें कम से कम पाँच मिनट तक पकाना है। इसे अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, इसे हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम गैस कर देंगे बंद और इसे ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए, ये हमने इसे अच्छे से भून लिया है, बढ़िया ड्राई से हो गए हैं। इसे अब हम ठंडा होने देंगे। हमें चाहिए दो मीडियम साइज़ के टमाटर। इनको हम क्या करेंगे, उबाल लेंगे। तो ये पानी हमने अच्छा बॉईल कर लिया है और इस उबलते पानी में ये हम टमाटर डाल देंगे। करीब दो से तीन मिनट तक हम इसे पकाएंगे। जब ये पकने लगता है ना, तो इसका जो छिलका है ये अपने आप अलग होने लगता है। तो आप समझ लीजिए कि ये टमाटर पक रहे हैं अच्छे से। ये देखिए, तो ये देखिए, पहला टमाटर तो बहुत अच्छे से पक गया है, दूसरे को थोड़ा टाइम लग रहा है। इसका भी देखिए ऊपर कवर निकल रहा है और ये भी बहुत अच्छे से अब पकने लगा है। तो इसे दो या तीन मिनट लगेंगे इसे पकाने में। तो इसे अब हम निकाल लेंगे। ये भी पक गया है, इसे भी निकाल लेते हैं। तो ये टमाटर हमने बॉईल कर लिए हैं। इसमें आप तुरंत हम ठंडा पानी डालेंगे। ये देखिए, ठंडा पानी डालते ही इसके ऊपर का जो कवर है वो बड़ी आसानी से हटने लगा है। इसके ऊपर का कवर हटा के टमाटर साइड में रख लेते हैं। तो ये गांठ गोभी के पत्ते हैं, जिसको हमने घी में बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। दो मीडियम टमाटर, इनको हमने बॉईल करके इसका छिलका पील आउट कर लिया है। आधा से पौन कटोरी स्वीट कॉर्न है, इसको हमने अच्छे से बॉईल कर लिया है। मूंगफली के दाने, ये भुनी हुई मूंगफली है, इसे हम दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए, मूंगफली को हमने दरदरा पीस लिया है। हमें फ्राई करने के लिए चाहिए थोड़ा सा घी, साथ ही चाहिए ताज़ा हरा धनिया और लहसुन की तीन चार कलियाँ। इसी के साथ हमें चाहिए काला नमक और काली मिर्च का पाउडर। तो आइए आप रेसिपी बनाने की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो टमाटर है इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे, रफली चॉप करेंगे। हरा धनिया को भी हमें रफली चॉप करना है। ये देखिए, बस ऐसे ही मोटा-मोटा काट लेना है। हाँ, लहसुन को थोड़ा सा हमें फाइनली चॉप करना है, तो इसे हम अच्छा बारीक काट लेंगे। तो इस तरीके से हम लहसुन को अच्छा फाइनली चॉप कर लेंगे। अब एक मिक्सी का पॉट लेंगे, इसमें हम डालेंगे ये घी में फ्राई किए हुए गांठ गोभी के पत्ते। इसी के साथ ये हम टमाटर भी इसमें डाल देंगे और ये हरा धनिया भी इसी के साथ हम डाल देंगे। अब इन सबको पीसकर हमें अच्छा पेस्ट बना लेना है। ये देखिए, इसे हमने पीस लिया है। आवश्यकता पड़ने पर इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते जाइए और इसे बहुत ही महीन पेस्ट बना लीजिए।
ये देखिए, हमने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। तो आइए एक बार फिर देख लेते हैं कि ये रेसिपी बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। हमें चाहिए फ्राई करने के लिए घी, बारीक चॉप किया हुआ लहसुन, काला नमक, काली मिर्च, अमचूर पाउडर, कॉर्न जो कि बॉइल्ड है, भुनी हुई मूंगफली का पाउडर और ये पेस्ट है जो कि है गांठ गोभी के पत्ते, हरा धनिया और बॉइल्ड टमाटर से बना हुआ। आइए बनाते हैं इसका बढ़िया सूप। गैस पर हम कुकर गर्म करेंगे। तो ये देखिए, ये कुकर अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा घी। घी को पिघलने देंगे। घी जब अच्छे से पिघल जाए तो इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को थोड़ा सा सुनहरा होने तक भूनने देंगे। करीब एक मिनट लगेगा बस। इसे बढ़िया गोल्डन होने देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे स्वीट कॉर्न। ये स्वीट कॉर्न हमने लिया है पौन कटोरी, आधा से पौन कटोरी है और इसे हमने पहले ही बॉईल कर लिया था। तो ये स्वीट कॉर्न हम इसमें मिला देंगे और अब डाल देंगे हम इसमें ये पेस्ट जो हमने बनाया है गांठ गोभी के पत्ते, हरा धनिया और टमाटर से। तो ये सारा जो है पेस्ट हम इसमें डाल देंगे और इस मिक्सी के पॉट में हम पानी डालेंगे। तो करीब एक कटोरी हम इसमें पानी डालेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारा पेस्ट लगा हुआ है। तो इसमें करीब एक कटोरी हमने पानी लिया और इसे अच्छे से घोलकर इसे भी हम कुकर में डाल देंगे। तो ये हम एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें जो सूप है ना वो कितना गाढ़ा चाहिए या पतला चाहिए उस हिसाब से हम पानी डालेंगे। तो एक कटोरी पानी तो हमने डाल दिया है। अब हम इसके बाद इसमें हम तीन कटोरी और पानी डालेंगे। तो हम यहाँ चार लोगों के लिए सूप बना रहे हैं और इतना पानी काफ़ी है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने काले नमक का इस्तेमाल किया है। अब हम इसमें डाल देंगे भुनी हुई मूंगफली का पाउडर। तो यहाँ दो बड़े चम्मच हमने भुनी हुई मूंगफली का पाउडर लिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच अमचूर का पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम कर देंगे एकदम हाई, इसमें उबाल आने तक। ये देखिए इसमें बढ़िया से उबाल आ गया है।
अब हम इसे बढ़िया पकने देंगे करीब पाँच छः मिनट। देखिए, ये सूप पूरी तरह से तैयार है। अब हम गैस कर देंगे बंद। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया सूप बनकर तैयार है। ये बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही न्यूट्रिशियस है और बिल्कुल न्यू रेसिपी है गांठ गोभी के पत्तों का। आप ये सूप बनाकर ज़रूर देखिए और हमें बताइएगा कि आपको ये सूप कैसा लगा। आइए इसे सर्व करते हैं। ये देखिए, है ना फ्रेंड्स, एकदम कमाल का सूप। ये जितना न्यूट्रिशियस है उतना ही टेस्टी भी है। अब आगे आप जब भी गांठ गोभी लेते हैं तो उसके पत्ते फेंकिएगा नहीं, उसकी बढ़िया ये रेसिपी बनाइए, बहुत ही न्यूट्रिशियस और हेल्दी ये सूप बनाइए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए ऐसे ही बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ और बहुत अच्छी वीडियोस लेकर आते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।